interview हिंदी में होती है या English में? ठीक है, एलएनटी में जो पूछा जाता है interview हिंदी में होती है या English में या फिर दोनों लैंग्वेज में, तो ये काफ़ी अच्छा सा कमेंट रहा भाई का। तो इसका आंसर तो बनता है कि बताऊं भाई कि interview हिंदी में लिया जाता है English में। तो देखो यार, यहाँ पे आपको ये नहीं देखा जा रहा है कि आप English जानते हो कितना नहीं जानते हो, डजेंट मैटर आप वहाँ पे काम कर पा रहे हो कि नहीं। ऐसा नहीं, अगर आप इंजीनियर हो तो आपको तो English आना चाहिए, this is a mandatory, because कि वहाँ पे आपको क्लाइंट डीलिंग करना पड़ता है। तो क्लाइंट डीलिंग के टाइम तो क्लाइंट आपका मैक्सिमम जो क्लाइंट होते हैं वो आपसे English में ही डील करेंगे। थोड़ा थोड़ा बोलो तो उसमें हिंदी यूज़ करेंगे, English भी यूज़ करेंगे, तो आपको हिंदी और English तो आना ही चाहिए मेरे ख्याल से। देखो interview में इसलिए English को मैंडेटरी किया जाता है कि आपका सारा कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह जितना भी कुछ है इधर उधर अगर क्लाइंट डीलिंग कर रहे हैं तो बहुत सारे क्लाइंट जो है आपसे हिंदी में बहुत कम बात करेंगे, ठीक है ना। और फॉर्मल जो है आपका लिंक लैंग्वेज होता है वो English होता है, तो English को ही फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाता है। अगर आप इंजीनियर तो अगर आप सुपरवाइज़र वगैरह है तो फिर आपका हिंदी ओके है भैया, ज़रूरत नहीं है। आप हिंदी में interview दो ना, हिंदी English दोनों जिसमें आप ज़्यादा अच्छे तरीक़ा से एक्सप्लेन कर सकते हो उसमें आप interview दो। डजेंट मैटर कि यहाँ पे आपको English में ही पूरा पूरा देना है, ओके। आप उसको चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। सपोज करो कि बीच बीच में आप उसको तोड़ मोड़ के ना एकदम हिंदी की तरफ ले जा सकते हो एचआर को। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ आपसे English में, हाँ स्टार्टिंग आपसे English में ही करेगा कि tell me something what's your name, ऐसे बोलेगा तो अपना नाम बताइए, okay my name is this this and tell me something about yourself, इसी से स्टार्ट करता है। तो ये सब बताने के बाद फिर जो भी कुछ आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बताइए। हाँ ये सब tell me something about yourself ये सब किस लिए पूछा जाता है पता है ना, कि आपको रिलैक्स करवा रहा भैया। सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन पूछेगा ना, आप फ्रस्ट्रेट होके कुछ भी बोलना स्टार्ट कर दोगे, सही से आप जवाब नहीं दे पाओगे या फिर फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। तो वहाँ पे एचआर लोग चाहता है कि जितना जल्दी हो सके सिलेक्शन हो जाए, जो बेस्ट बंदा हो, जिसको अच्छे से नॉलेज है, पता है, डजेंट मैटर कि आप हिंदी में बोल रहे हो English में बोल रहे हो, सोच रहा है कि मेरा काम बनना चाहिए, अच्छे तरीके से काम निकलना चाहिए। ये नहीं कि वो English में ही, अगर मान लीजिए कि पूरा पूरा आपको English आ रहा है और आपको काम पता नहीं है तो ये भी तो नहीं चलेगा ना। तो आपको हिंदी भी आ रहा है तो आप फिर भी सिलेक्शन लिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि फुल्ली English ही आना चाहिए, थोड़ा बहुत आपको English आ रहा है ना, ओके है, आप हिंदी में ही बोलिए, लेकिन उस चीज़ को बताइए जिस चीज़ को पूछा जा रहा है। सपोज कीजिए आरसीसी, हम आरसीसी क्यों यूज करते हैं, ये हुआ ना क्वेश्चन, तो आप इस तरीके से एक्सप्लेन कर दीजिए हिंदी में। अगर हिंदी में एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो बताइए कि आरसीसी क्या होता है, जिसमें रेनफोर्समेंट होता है प्लस कंक्रीट होता है, उसको आरसीसी होता है बोलते हैं, रेनफोर्स कंक्रीट सीमेंट, इसी तरीके से ना होता है। तो बस उसको आप एक्सप्लेन करके बता दीजिए कि क्या चीज़ होता है एक्चुअली में, वो जो चीज़ है वो है क्या, समझ गए। बाकी आराम से interview में लेगा यार, मैटर नहीं करता है यहाँ पे कि आपको पूरा English आना ही चाहिए, आपको थोड़ा बहुत English आ रहा है ओके है। जैसे कंक्रीट, कंक्रीट आपको समझना पड़ेगा ना कि कंक्रीट क्या चीज़ होती है।
ये तो इंग्लिश वर्ड है। अब गांव घर में तो सुनो, सुने होंगे कि उसको मसल्ला बोलता है, भैया एक तलब, एक तगड़ा, एक तगाड़ी मसाला लेके आ जाओ ना, बोलता है ना, तो ये ऐसे नहीं होता है। तो वहाँ पे कंक्रीट बोला जाता है। कंक्रीट का मतलब हुआ कि उसमें आपका सीमेंट, गिट्टी, बालू और वाटर का मिक्सर को कंक्रीट बोलते हैं, बोलते हैं ना। तो इसी तरीके से होता है। तो समझना पड़ता है कि एक बात को, उसको एक्सप्लेन कर दीजिए अच्छी तरीक़ा से। देखिए ना interview में क्यों नहीं लेगा सिलेक्शन यार, हिंदी बोलो या इंग्लिश बोलो, डजेंट मैटर। ओके चलो, बाकी और कोई क्वेश्चन, क्वेश्चन अगर रह गई है कमेंट करके पूछ लेना। फिर मिलता है अगले वीडियो में।